लगा दिये गए हैं निकी भर दिये गे 11 केबिनेट मिनिस्टर्स दो मिनिस्टर आफ स्टेट्स और एक खुद बुख्य मंत्री तो कुल मिलाकर 14 का अकड़ा होता है और हरियाना में जिस प्रकार से जो कानूनी साब से या टेक्निकल पॉइंट से इसको कहा जा सकता है 14 मंत्र हैं तो पूरा मंत्री मंडल का गठन जो है वो हो चुका है अब आगे कोई फेर बदल करना होगा तो फेर बदल हो सकता है कहीं न कहीं उसमें एड़न नहीं किया जा सकता कोई नया मंत्री नहीं बनाया जा सकता कुछ पुरानों को हटा कर नया बनाया जा सकता इस प्रकार की चीजे हैं लेकिन फिलाल कि अगर बात की जाए तो ये तमाम मिनिस्टर्स बना दिये गए हैं अब सिर्फ और सिर्फ विभाग आवंटित करने की बात है विभाग उनको देने की बात है किस हिसाब से भी भाग दी जाते हैं क्या बैठक में जो बैठक होगी उसमें भी विभाग उनको लेकर कोई चर्चा होगी तो ये भी देखने वाली चीज है लेकिन माना यही जा रहा है कि जो केबिनिट की बैठक अब से कुछी देर बाद जो शुरू होने जा रही है इसके बाद जो है तमाम मंत्रियों को उनको पॉर्टफॉलियो जो है वो दे दिये जाएं और वो अपना काम करते हुए नजर आएंगे पहले जो मंत्री रहे हैं उनको वरिष्ट्रा किनाते हम मान कर चलें कि महात्पून मंत्राले मिल सकते हैं विभाग दरसर मिल सकते हैं अगर पहले मंत्रियों के अगर बात की जाए जो पहले मंत्री रहे हैं उनको निश्ची तोर पर बड़ा विभाग दिया जाएगा उनको सीनियोटी के हिसाब से विभाग जो हो मिलता हुए नजर आएगा कई मंतरी ऐसे हैं जो दो बार तीन बार चार बार तक जो हम मंतरी रह चुके हैं तो ऐसे में कहीं ना कहीं उनकी वरेश्टा को देखते हैं उनको विभाग जो है वो दिया जा सकता है हाला कि जो पहली बार कैबिनेट का हिस्सा बने हैं पहली बार चुल करके आए हैं पहली बार विधायक बने हैं उनकी भी कही न कहीं अंदेखी यहां किसी की नहीं की जाएगी उनको भी विभाग जो है वो अंतित किये जाएंगी इसमें यह देखना होगा कि किस विभाग किस मंत्री के पास किस विभाग के साथ एड़ों कुन सा विभाग किया जा सकता है यह भी बड़ी चीज है देखे जिस प्रकार से पिछली सरकार के अगर मैं बात करूं तो मुख्षे मंत्री दुश्य चोटला थे उनके पास 11 विभाग थे तो ऐसे में कहीं न कहीं सारे अच्छे बड़े विभाग उनके पास थे और ऐसे में कहीं न कहीं कुछ एक मंत्रियों के पास विभाग जो है वो सिर्फ नाम के थे या यह कहली जिन में कम काम होता है उस प्रकार के विभाग दे तो इस बार बीजेपी की पूर्ण बहुमत की सरकार है गटबंदन का कोई सहरा उनक को जरूरत नहीं पड़ी तो ऐसे में कहीं ना कहीं तमाम मंत्रियों उनके अपनी हैं तो डिवाइड विभागों को किस प्रकार कियी जाएगा ये देखने वाले चीजड रहने वाले है क्योंकि अ किval जो देतार को जो लोगता की जाएंगे और उन मेंसे किसी मंत्रियों के जानम वो इस प्रतार का रहने बाला है जी से भी कई बार CID को लेकर उनकी आप कह सकते हैं कि मकभेद रहे और खुल कर सामने भी आए अब उन्हें किस तरह से एहम विभाग दे जाते हैं नायव सैनी के साथ उनकी किस तरह की ट्यूनिंग इस बार रहती है मंत्री के नातिवत और वरिस मंत्री यह भी देखना होगा वि 2019 की सरकार बनी तो मुखिय मंनोरलाल बने और इल विच और मुखिय मंतरी के बीच CSID विवाग को लेकर G小ört को लेकर कर नाकि रसाकसी देखने कohu email के वाद उसके बाद जो विवाग था नाकि CSID विवाग को से अलग कर करके याव बना दिया गया और वह साथित म Michmaसी के पास रहा था कैसी में कहीं रसाकसी जरूर देखने को मिली थी और उस रसाकसी के बाद CID और ग्रह विवाग दो अलग विभाग कर दिये गए थे मुख्यमत्री के पास गुप्चब विवाग चला गया था और जो पुलिस माफ की जगा जो ग्रह विवाग था जो तमाम और मुख्यमत्री नाइप सिंग सेनी के हिसे में आने वाला है वो ही उसकी कमान जो है वो सम्हालते वे नजर आएंगे और फिलाल के अगर बात की जाए तो अब से कुछी मिंटों के बाद जो है बैठक शुरू होने वाली है आप फिलाल आटवी मनजिल पर है यह बैठक के क्रिशनलाल पमार के हम बात करते मनुहर पार्ट बन में वरिष्ट मंत्री थे रवी है दोजार उनीस में हालांकी अपनी सीट नहीं बचा पाए थे उसके बाद 2022 में इनको राजसभा भीजा गया इस बार राजसभा की सीट छोड़कर इन्होंने चुनाव लड़ा जीते भ पूरी है रवी की एहम विभाग इनको भी दिये जा सकते हैं नाइब टू पैंटो में फोन डिसकनेक्ट हो गया शाद रवी का एक बार फिर से आपको जोड़ते हैं उससे पहले तस्वीर हम दिखा रहे हैं ये सच वाले की तस्वीर है इस वक्की तस्वीर है जब गाड़ पिर बात क्योंकि 11 बुजे का समय था और अब से किसी भी पली बैठक शीरू हो सकती है कुछी भीर में बैठक शीरू होने जा रहे है नाइब 2.0 की कैबिनेट की पहली बैठक के इसलिवर मत्रू हो जाती है किस तरह की चर्चा होगी कि इन मुद्दों पर बात होगी क्या क कोई बड़ा फैसला लिया जाता है या नहीं भी लिया जाता है यह भी देखना होगा अमोन होता है यह कि एक संदेश देना इससे पहली बैठक से क्योंकि प्रात्मिक तसफष्ट हो जाती है सरकारों की क्याबिनिट की कि किस देशाम बें सरकार आगे बढ़ने वाली है कल यह बहुत बड़ी विश्वस्तियां था बढ़ाने वाली बात भी थी वादा निम्भाने वाली बात भी थी कि जो कहा नायब सेनी ने वो नायाब काम कर भी दिखाया 24,000 भरतियों के परिणाम जारी कर दिए गए और यह कहीं ने कहीं बहुत बड़ी स्ट्रेंथ वीजेपी की इससे पहले भी साबित हुई है चुनाओ में भी हमने देखा कैंपेनिंग में हमने देखा वीजेपी ने इसे बड़ी उपलबधी के तोर पर पेश किया कि हमने इस सिस्टम में परिवर्तन लाने का काम किया है हमने पर्ची खर्ची सिस्टम खत्म कर दिया अब योगी योगाओं को नौकरियां दी जा रही है सरकारी नौकरी मैरिट के आधार पर दी जा रही है कॉंग्रेस के कुछ विधायकों के जो की ओमिद्वार थे कॉंग्रेस के कुछ विधारों के बयान ऐसे आये थे जो कि बिलकुल कॉंग्रेस के खिलाफ गए जिसमें कोटा सिस्टम की बाते ही कि होडा साब ने कहा कि दो लाख नौकरियां दे जाने ही एक एक विधायक के हिस्ते इतनी नौकरी आएंगी तो ग्रेवडी की तरह बातने की बातने जो कॉंग्रेस के उमिद्वारों की कैम्पेणिंग में सामने आई वो कॉंग्रेस को कही नहीं कहीं नुकसान पहुंचाती नजर आई और ये परिणाम में साविक भी हुआ तो बीजेपी जिसे एक बड़ी उपलब्धी के तौर पर लेकर चल रही थी पर्ची-खर्ची सिस्टम खत्म करना उस पर खुद ही एक बार फिर से मुहर लगाई है जनतानी विश्वास भी किया था इस मुद्दे पर बहुत सारे मुद्दे होते हैं किसी भी चुनाओ में ल खले ही कमिशन ने रिजल्ट जारी किया लेकिन सरकारों की विलपावर भी आप जानते हैं बहुत एहम इसमें रहती है तो बेरा पर्ची-खर्ची के नौकरियां दे गई कलिये हुआ इसको इसलिए भी हम जोड़ रहे हैं क्योंकि आज पहली केविनिट बैठक है जो पहला ही बात है कि मैसेज राजनिती में बहुत दूर तक जाते हैं तो देखना है क्या किसानों को लेकर क्या महिलाओं को लेकर क्या युवाओं को लेकर गरीबूं को लेकर किस तरह का फैसला आज की केविनिट बैठक में हो सकता है ये देखना बहुत महत्पून अपने आप में रहने वाला है, हर एक अपडेट हम आप तक महुंचा रहे हैं, कुछी पलों का इंदिजार है, उसके बाद ही बैठक शिरू होने जा रहे हैं, कल दिस्तर नशे शपत, देखी एक एक दिन के हम बात करें, विधात गल के नेता चुने जाते हैं, नाप सिंग सेनी, कल शपत ग् रही, उनके बाद तमाब उनकी जो कैबिनेट, उनके साथ ही मंदल के रहे, उनकी टीम रही, वो भी शपत ले चुके हैं, और आज ये पहली बैठक होने जा रहे हैं, और पोर्ट्फोलियो बाटे जाने हैं, जो कि सुत्रों के हवाले से खबरी सामने आ रहे हैं, नाउ नि आज के लिए कमरी हैं, जो रूम से हैं, वो अलोट हो गए हैं, तो कार्याले बाटे जा चुके हैं, तस्वीरे हमने आपको देखा है, वाकाइदा, आफिस के नंबर्स आपको देखा रहे थे, रवी, नर्वीर सेंका ये दफ्तर रहे हैं, देख लीजे, मंत्री, हर्याना स कौनसा दफ्तर आर्थमी फ्लॉर पर मिला के, ये दस्वीरे सबसे पहले आपको हर्याल आजिज आपका अपना चैनल लगातार दिखा रहे हैं, क्रिश्न कुमार बेदी को भी, विपुल गोईल को भी, ये कार्याले लॉट हो गया के, तो देखिए सारी चीजें सलसेलिवा कि ठीक बाद क्या होता है, कारेभार संभालने से पहले क्या पोटफूली बाट दिये जाते हैं, क्या किस क्रम में तमाम चीजें होनी हैं, वो भी देखना होगा, तो ये क्रिश्नलाल पमवार का कार्याले है, सचिवाले से तस्वीर आपको देखा रहे हैं, ये श्रुति च में वरिस्ट मंत्री थे, 2019 में हलांकि अप्रत्यास्ट धंग से इनको टिकट नहीं मिल पाया था, लेकिन 2024 में पाटी ने टिकट दिया, तो विपुल गोईल बड़े अच्छे मार्जिन से, बड़े शांदा धंग से जीत कर आए, अब कैबिनिट में विपुल गोईल को शा किसे अपने मंत्रियों को कारेभार संभलवाते हुए नजर आएंगे, मंत्री कारेभार संभालेंगे, उस दोरान की तस्विर आपको दिखाएंगे, तो ये कारियाले लॉट कर दिये गए हैं, विभाग बाटे जाने का आवनटी थोरे का इंसार भी बाकी है, बैठक होनी ह 11 बजी का समय था और अब क्योंकि CM पहुंच चुके हैं, जातर मंत्री पहुंच चुके हैं, तो किसी भी पली बैठक शुरू होती होगी, और भी हमारे विश्य समधाता लगातार ये जानकारी दे रहे हैं, और सचवाले से हमारे साथ इससे पहले तस्विर भी लगातार द पहुंच चुके हैं, तो किस मंत्री का क्याक है पता सचवाले में, कौन-कौन से दफ्तर इनको दिये गए हैं, क्या है इनकी दफ्तर डंबर ये हम आपको देखा रहे हैं, तो आज का दिन बहुत खास है अपने आप में, आज कैबिनेट बैठने वाली है, CM के है कि आज है इनको विभाग भी मिल जाएं, तो किस मंत्री को कौन-कौन सा विभाग मिला खे कौन सा मंत्री, बहुत पाऊरफुल रहता है और विभागों के लहाँ से, हलां कि सभी विभाग अपने आप में महतिपून हैं, लेकिन कौन सा विभाग आप जानती ही हैं, पोर चाते रहेंगे चलिए रवी एक बार फिर से मरसाथ लाइव जुड़ गए है रवी इस वक्त क्या हल चल। चाते रहेंगे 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 चल। चाते रहेंगे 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 र किस तरह के फैसल लिए जाते हैं क्या कुछ होता कि इस लिए भी सबकी निगाहें इस पर बनी है तो अब थोड़ा ही इंदिजार के कैबिनिट बैटक कूले कर उसके बाद भी बैठक शिरू होने जारी रवे अब बिलकुल जो जो देखे अब कुछी इस फ़लाओ के बाद निकुछी मिंटर बाद बाद भी बैठक शिरूर को सकती है अमेरिक्टिन चैनी आप हो इसे हैं तो तो कमाम जो मंस्री है वो अलग जो जहां पहुंचते हैं आप बैठक के जारे है और उसके बाद जो ऑफिश कुछी मिन्तों निकुछी तलो पे बाद जो है बैठक शिरू हो जा रही है और ऐसे में कही न कहीं तमाम जो पीए वाइदे ते लोगों से वाइदे किये गए थे अला कि एक वायदा जो मुक्मिंटर की तरफ से किया गया था वो पूरा भी जा गया गया था कि अंगी कर दिया गया था तुम एक वाइदा पूरा किया गया था रूट बड़े वाइदे पार्दी बिन्टा फार्टी का था इस लिजन को पिस पकार चाहर किया जाएंगी इस विदानसवा की तारिक को लेकर कर भी रवी क्योंकि विधायकों को शपत भी दिलवाई जानी है पहले ही सत्र में इस विदानसवा सत्र में बुलाने को लेकर चार्शा जानी है अच्छा क्योंकि हम बात कर इस सेशन बुलाई जाएगा प्रोटेम स्पीकर उसमें चुना जाएगा सभी विधायकों को शपत दिला जाएगी स्पीकर को लेकर हम बात कर लेते हैं स्पीकर डिप्टी स्पीकर को लेकर अभी तस्वीर साफ होनी बाकी है रवी क्या कोई नाम सामने आया है लेकिं निशी साफ पर बुक्ता नामों के अगर बात की लिए तो क्योंकि एक नाम जरूर चल रहे हैं नहीं राज़ने की गल्यारों में चर्चायं की नाम की जरूर चल रहे हैं के हरविंदर गंल्यान की बात करें किसके साथ अगमुदन शर्मा की बात करिए ऐसे जो नाम हैं जिनको लेकर पहिना साइं चर्चायं चल लिए कि ये स्पीकरे की स्पीकर के पत पर आठक करें हैं हाला कि को environmental की संदीट की सबसक्त North नंट करें हैं हाला कि ये बाता है लेकिन प्रस्षे जादा नाम की चचायen zamhuk में दो जा गो नाम हमें जाएं क्योंकि एक संदीश भी जाते है रवी कल कल जो हुआ जो आप जिक्र कर रहे थी कि पहला वादा तो निभा दिया के और पहली केबिनिट में कोई भी फैसला जो लिया जाता गे वो सरकार के आने वाले पांच साल को लेकर एक दिशा दशा तै करता गे कि इस तरकार की क्या कुछ प्रात्मिक ताई रहने वाली हैं आने वाले पांच साल को लेकर तो बिलकुल रभी हमें जानकारी दे रहे हैं और किसी भी वक्ती बैठक शीरू होती होगी क्योंकि सेम पहुंच चुके हैं, कैबिनिट के उनके साथ ही पहुंच चुके हैं और कैबिनिट बैठक ये होगी, इसमें सात्र को लेकर भी चर्चा होगी, क्योंकि पहला सात्र बुलाया जाना है, ठीक मंत्री आप जानते हैं, शपत ले चुके हैं, विधायकों की शपत भी होनी है, और स्पीकर अभी चुना जाना, डिप्टी स्पीकर अभी, स्पीकर डिप्टी स्पीकर कौन होंगे, इस बात पर भी निगाहे लगातार बनी हुई है, लेकिन उसे पहले तस्वीर हैं हम आपको देखा रहे हैं, ये दफ्तर अलोट किये गए है, आर्टमी फ्लॉर की ये तस् 스를 बर एक और मणिस्ति बने कुछ दिन पहले ही जब हम 12 मार्श की बात करें सीम बनाया गया था, तब ये पूर्व मंत्री हो गहे थे, पूर्व मंत्री हें पूर्व मंत्रुर स्पीकर को हम आप जानते क्योंकि CM जिस बैठेक में विधाग्दल का निता चुना गया उसमें अनिलविज बाहर आ गये थे और फिर जो नई केविनिट का गठन हुआ केविनिट बनी उसमें अनिलविज का नाम नहीं था जो भी शिक्वा शिकायती थी आप पे सामने यह तमाम बाते तो अब यह दफ्तर हम आपको देखा रहे हैं कारियाले हैं हर्यान के नई मंत्रियों के और यह कारियाले पूरी तरह से तैयार हैं इंतजार हो रहा है मंत्रियों का केविनिट बैठेक होने जा रही है और इसके बाद मंत्री अपने कारियालें में पहुंचेंगे अपना खे कईोंग जारी तो मंत्री पहुंची चुके अपडेट यह के मं पहुंच चुके हैं सिम् भी सची वालबी मौजीड है तो यह कि अदेखी होगी कुछ घृबादि बाटक होने जारी ai पहली cabinet में पहली कलम से क्या लिखा जाता है क्या फैसला होता है यह जारने के लिए आप लगाता हर हमारे साथ बनी रहीगा कार्याले जब मंतरी सम्हालेंगी वह तस्वीरें भी हर्याला नियूज आपको सबसे पहले दिखाने जा रहे है विभागूं का जो कि संभावना लाएंगे तो यह जानकारी भी सबसे पहले हम आप तक पहुंचाने वाले हैं तो चले एक बार फिर साथ आपको लेए चलते रवी हमारे साथ मारे विश्य समधाता फिर से लाइव जुड गए है रवी तमाम मंतरीयों को कार्याले बाटे जा चुके हैं एक बार फिर से इस वक्त हम चोथी मंजिल पर रहे हैं चोथे कल पर जोहाँ पर मेडिया को अंदर जाने की नहीं होती जहां कमेटी रूम है वहां तक जाने की परमीशन नहीं होती और थस्वीरों के माध्यम से आप देखने तो रभी आ गए हैं यहां बैठेक होनी है इससे पहले रभी आप आपको आपके फ्लोर पर तमाम जो कार्यालें हैं वो दिखा चुके हैं अब दिखाए लाइब तस्वीरे रभी फोर्ट फ्लोर से अपके फूर्ट फिर्फ करें उसकार से जो तमाम जो मंत्री हैं वो यहां पहुंचेंगे और आए और कमेटी रूम में जाएंगे अब इंतजार किया जा रहा है तमाम मंतरियों के पहुंचने का जो मंतरी यहां पहुंच चुके हैं वो मुखे मंतरी नाइब सिंग सेनी के साथ बैठे हैं और जब वो तमाम मंतरी यहां पहुंच जाएंगे उसके बाद जो है यह बैठक जो है जो ते वो शुरू हो जाएगी यानि कि कुछी मिंटो की बा यह शुरू जो है वो होने वाली है आप तस्वीरों के माद्यम से दिखाने का प्रियास करेंगे कि किस प्रकार से यह बैठे में तमाम जो मंत्री हैं वो यहां पहुंचने वाले हैं किस प्रकार से तमाम चीजें आगे बढ़ते भी नज़र आएंगी तस्वीरों के माद्यम स जस्वीरें हरियाना निउस अपने दर्शेकों को दिखा रहा है तो गहमा गहमी बढ़ चुकी है कमिटी रूम में बैठक शिरू होने का इंतिजार के और एक क्योंकि जो वादे चुनाव में किये गए थे तो संकल प्लिय गए थे क्या उन पर विचार होगा क्या कोई बड़ को अब इसकार बिल्कुल जोति देखिए बिल्कुल नशित्रों को न स्टोप फर्याना जो है वो बनाने की बात की गई थे कि था और उसी नॉन्स्टोप के हिसाब से उन तमाम कामों का जिक्र बारती जंता बार्टी के तमाम निता करिये करता लोगों के बीच जाकर करते हुए नजर आये थी तो अब भी उसी प्रकास से काम करने की बाते की जा रही है कि जो वाइदे किये गए थे जो संकल्प लिए गए थे जो चुनाओ के दोरा संकल्प पर जानी किया गया था उसी हिसाब से तमाम जो काम हैं उन संकल्प को कही न कहीं फूरा किया जाएगा तो ये तमाम वाइदे वाइदे को लेकर रही वर्दिश देखिए तश्विरों में हम के मंतरी नाइव सिंग साइणी आप से कुछ मिनटों में यह बैठिक जो है वो शुरू हो जाएगी आप तश्विरों के मादद हमसे देख रहे हैं तमाम मंतरी हैं तमाम ऑफिशल्स हैं आधिकारी हैं कौन के स जो है कमें की रूम में जाते हुए नजर आ रहे हैं एक्स्क्लूजिव तस्विर अहरियान ने उस पर हम दिखा रहे हैं यह तमाम जो मंतरी हैं तमाम जो कविनिट के साथ ही है नाइव सिंग सैनी के वो यहां पहुंचे हैं और आप से कुछी दियर बार जो है वो शुरू तो सभी मंतरी क्योंकि हम देख रहे थे सीम साथ में रनवीर गंगवा महिपाल डांडा को आप टस्विरों में अपने टी स्क्रीन पर दर्शक देख रहे हैं गौरो गौतम भी इन से पहले थे और ट्रिश्णवेदी विपुल गोएल तमाम मंतरी सीम के साथ पहुंचे हैं तो बैठक के लिए अंदर जा चुके हैं अब बैठक शिरू होगी और चर्चा शिरू होगी रवी आपको इंदजार हम मानकर चलें कि नहीं बचा हैं बैठक को लेकर बिल्कुल देखिए कुछी विंटर में अभी बैठक जो शुरू होगी तमाम जो मंतरी हैं मुखिम्तरी समेथ कमेटी रूम में जो है वो पहुंच चुके हैं जिस पार से ये तमाम जो मंतरी पहुंचे हैं हाला कि इसमें थोड़ा सा समय जो लेट जुरूर हुआ जो ऑफिशन समय था ग्यारा बज़े गया था और करीब ग्यारा बज़ के पत्चीस मिनटा भी हुए हैं तो इसके पीछे वज़े यही थी कि कुछ एक मंतरियों को दूर दराज से आना था वो अपने कल जो शेपत चले यह ब्रेकिंग हटाईए टेव स्क्रिन से ब्रेकिंग हटाईए क्योंकि सभी मंतरी पहुंच चुके हैं और तस्वीरें हम देखा चुके हैं यह आठवे फ्लोर की तस्वीरें जो अरवी ने अबसे पहले दिखाई थी विपुल गोएल का यह कारियाल है तमाम मंतरिय पहुंच चुके हैं उनके टीम कमिटी रूम में एंटर कर चुके हैं प्रवेश कर चुके हैं सीम थे उनके साथ रावनरबीर सिंग थे विपुल गोएल थे कृष्ण बेदी रणबीर गंगवा भाहिपाल धांडा गौरव गौतम यह तमाम वो मंतरी जो कि सीम के साथ भी जा जरी है और पहली может बेटर्य क में किस थरे के चर्चा होती है वो देखना होगा ऐस्वीर प्रक्रह प्रव को बिलायकों ब्लाई जाएगा अब जानते हैं बूरी प्रक्रियाबासेज को भी जानते हैं प्रोट्रेम चुना पूरी हर्याना की दिल्चेस्प पे आज निश्ची तोर पर देखे जोती विभाग भी आज ही आउन्टित कर दिये जाएंगे विभाग भी आज ही अलोड तमाम मंत्रियों पर दिये जाएंगे इस बैठक के तुरंग बाद जो है मुख्य मंत्री नायव सिंग सेनी तमाम मंत लॉड का घठन हुआ था, मंतरी मंत्री मंल में तुमाम जो साथी आय थे शबाध उनकी तरफ से लिए थी इस पहले अगर पौटफॉलियो की बात की जाये तो पौटफॉलियो तमाम मंत्रियों काz raging सोपा खूया, लॉब देले जाए तो पौटफॉलियों तुमाम जो मंत्री हैं को किस प्रकार से बड़े विभाग हैं वो दिये जा सकते हैं यह देखने वाले बात है यानिकि उनके कद के हिसाब से उनको पॉट्फॉलियो हो दिया जाने की संभावना जो हम वह नजर आ रहे हैं बिलकुल इससे पहले कि एक-एक मंत्री को लेकर जब हम बात बेर जाएंगे उनको बड़ा पॉट्फॉलियो जो है वो दिया जा सकते हैं अब देखना होगा है उस पॉट्फॉलियो जो में पॉट्फॉलियो है उसके साथ-साथ उनको कौन से एड़ोन जो पॉट्फॉलियो है उनके मंत्राले ने उनके साथ जो है वो एड़ कि जा सकते हैं उनको और में दोशन के पास उनकी पाटी की कोटे में चला गया था तो इस बार उन ही किस तरह की विभाग मीलिंगे इस बात पर नजर है क्योंकि 2019 में उन्हें टिकट नहीं मिला था उस बार टिकट दिया पार्टी ने हलांकि आँखे दिखा कर टिकट लाई वो अलग बात है लेकिन अच्छे मार्जिन से जीते हैं संभा हुए कि उन्हें भी कोई एहम जिमेदारी नाइब देने वाली है अपनी टीम में य्यानि मंत्री है तमाम और यह सच वाले आप गए हैं जयातर हरियाना के लोग जानते है और चौथे व्लोर पर बैठेक कमेटी रूम में जहां से हे कर रही जानकारी दे रहे थे अलग-लग मंत्रियों को लेकर हम इस लिए भी बात कर रहे है क्योंकि अभी केवोल है ही है कयास ही लेकिन जिस क्रम में मंत्री शपत लिए है